हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech channel। दोस्तों, MSpaint का यह पार्ट तेरह वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे MSpaint प्रोग्राम या किसी भी प्रोग्राम या फिर सॉफ्टवेयर को 10 तरीके से किसी भी विंडोज में कैसे ओपन करते हैं। क्योंकि इसके पिछले वाले वीडियो में हमने MSpaint के सभी के सभी विकल्पों को विकल्पवार समझाया है, मतलब एक एक स्टेप समझाया है। और आज के इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे कि MSpaint को 10 तरीके से कैसे ओपन करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। MSpaint को शुरू करने का सिस्टमेटिक और सबसे पहला जो तरीका होता है, स्टार्ट बटन को क्लिक कर ऑल प्रोग्राम को हाईलाइट करते हैं। उसके बाद से एसेसरीज नाम के फोल्डर को ढूंढते हैं। अगर जो फोल्डर नहीं दिखाई दे तो उसके राइट हैंड साइड में स्क्रॉल बार की मदद से स्क्रॉल करें और एसेसरीज फोल्डर को ढूंढें। देखिए यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है एसेसरीज फोल्डर, इसे क्लिक करें और इसके अंतर्गत डिस्प्ले होगा पेंट, इसे क्लिक कर दें। जैसे इसे क्लिक करते हैं तो MSpaint हमारे कंप्यूटर स्क्रीन या जिस भी कंप्यूटर में आप ओपन करते हैं तो उस कंप्यूटर के मॉनिटर स्क्रीन पर डिस्प्ले होने लगता है। चलिए अब इसे हम यहाँ से क्लोज कर देते हैं। ये था पहला तरीका। दूसरे तरीके की बात कर लें दोस्तों तो स्टार्ट बटन को क्लिक करें। जैसे स्टार्ट बटन को क्लिक करते हैं तो स्टार्ट मेनू खुलकर आ जाता है। इसमें सबसे नीचे देखें तो सर्च प्रोग्राम एंड फाइल्स दिख रहा है यहाँ पे एक सर्च बॉक्स, इसके अंतर्गत टाइप करें MSpaint। जैसे MSpaint टाइप करते हैं तो सबसे ऊपर देखिए डिस्प्ले हो रहा है MSpaint, इसे क्लिक करें, यह ओपन हो जाएगा। दोस्तों यदि आप ऐसा नहीं करना चाहते तो पुनः स्टार्ट बटन को क्लिक करें और उसमें सिर्फ व सिर्फ टाइप करें पेंट, P A I N T। देखिए सबसे ऊपर डिस्प्ले हो रहा है पेंट, इसे क्लिक कर दें, पेंट ओपन हो जाएगा। चलिए इसे क्लोज कर देते हैं। अगर जो पेंट भी नहीं टाइप करना चाहते दोस्तों तो टाइप करें P brush, P B R U S H। देखें सबसे ऊपर प्रोग्राम डिस्प्ले हो रहा है पी ब्रश, इसे क्लिक करें, पेंट प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। अब तीसरे नंबर की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो उसके लिए आपको अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से window plus are key press करना है। जैसे window plus are key press करते हैं तो रन का डायलॉग बॉक्स खुलकर आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों ओपन के सर्च बॉक्स के अंतर्गत आपको टाइप करना है MSpaint और ओके को क्लिक कर देना है या अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से इंटर की को प्रेस करना है। तो चलिए फिलहाल मैं यहाँ पर ओके को क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे ओके क्लिक करते हैं तो हमारा MSpaint खुलकर आ जाता है। तो दोस्तों ये था तरीका नंबर थ्री। लेकिन इसके अंतर्गत अगर जो आप MSpaint नहीं टाइप करना चाहते हैं तो विंडो प्लस आर की प्रेस करें और रन के डायलॉग बॉक्स में टाइप करें पी ब्रश। पी ब्रश टाइप करके भी आप अपने पेंट को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए हमने टाइप कर दिया है पी ब्रश और ओके को क्लिक करते हैं। जैसे हमने क्लिक किया देखें पेंट प्रोग्राम खुल गया है।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम चौथे नंबर की। तो चौथे नंबर के लिए सिंपल है दोस्तों, आपको अपने कंप्यूटर के स्टार्ट बटन को क्लिक करना है। यदि दोस्तों आप स्टार्ट बटन को नहीं क्लिक कर पा रहे हैं तो कंप्यूटर के कीबोर्ड में विंडो की को प्रेस करेंगे तो स्टार्ट मेनू ओपन हो जाएगा। अगर जो दोस्तों आप यह भी नहीं करना चाहते तो कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ESC की प्रेस करें, ऑटोमेटिक स्टार्ट मेनू ओपन हो जाएगा। अब देखते हैं स्टार्ट मेनू दो भागों में बटा होता है। तो जिस प्रोग्राम पर आपने हाल ही में काम किया है उसका नाम डिस्प्ले हो रहा है। जैसे कि देखें यहाँ पे पेंट डिस्प्ले हो रहा है। दोस्तों किसी भी कारण से आपके कंप्यूटर में डिस्प्ले नहीं हो रहा है, इसका मतलब है कि आपने पेंट में हाल ही में कोई काम नहीं किया है। जब आप किसी भी प्रोग्राम पर हाल ही में काम करते हैं तो वह प्रोग्राम यहाँ पर डिस्प्ले होने लगता है। और यदि किन्हीं कारणों से नहीं डिस्प्ले हो रहा है तो इसका मतलब है कि रिसेंट प्रोग्राम ऑलरेडी भरा हुआ है। तो उसके लिए दोस्तों हम आपको दूसरा विकल्प बताएंगे। तो फिलहाल रिसेंट प्रोग्राम में पेंट दिख रहा है तो इसे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो पेंट प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम इसे कर देते हैं क्लोज। तो दोस्तों इस प्रकार हमने चार तरीका कंप्लीट कर लिया है। पांचवें तरीके की बात कर लेते हैं दोस्तों। यदि कि रिसेंट प्रोग्राम में नहीं होता है तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो दोस्तों स्टार्ट बटन को क्लिक करना है, ऑल प्रोग्राम में जाना है, एसेसरीज में जाना है और पेंट प्रोग्राम के ऊपर राइट क्लिक करना है। और राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों पिन टू स्टार्ट मेनू को क्लिक कर देना है। जैसे पिन टू स्टार्ट मेनू को क्लिक करते हैं तो हमारा प्रोग्राम स्टार्ट मेनू में सबसे ऊपर पिन हो जाता है। पिन कैसे होता है देखें दोस्तों, यहाँ से VLC से लेकर ऑल प्रोग्राम तक कोई भी लाइन इसमें डिस्प्ले नहीं हो रही है, लेकिन वहीं पर हम यहाँ देखें तो एक लाइन डिस्प्ले हो रही है। ध्यान से देखेंगे तो डिस्प्ले हो रही है। सेपरेटर है जो रिसेंट प्रोग्राम और पिन प्रोग्राम को अलग करती है। अब इन सबको आप हटा भी सकते हैं, लेकिन यह यहीं पर मौजूद रहेगा, तो आप इसे पिन करके भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं, देखिए ओपन हो गया। इसके अतिरिक्त तरीका की बात कर लें दोस्तों, अगला जो तरीका होता है पेंट को ओपन करने का, तो दोस्तों यहाँ पर टास्क बार से आप ओपन कर सकते हैं। तो देखें टास्क बार पर MSpaint का प्रोग्राम रन नहीं कर रहा है, यहाँ पे वेब प्रोग्राम डिस्प्ले हो रहे हैं, या तो हमने उन्हें ओपन किया है या फिर उन्हें हमने पिन करके रखा है। तो आप पेंट प्रोग्राम को पिन भी कर सकते हैं टास्क बार पर और उसकी मदद से पेंट को सिंगल क्लिक से ओपन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो स्टार्ट को क्लिक करते हैं और जहां पर भी पेंट प्रोग्राम दिखाई दे उस पर राइट क्लिक करना है और पिन टू टास्क बार को क्लिक कर देना है। अगर जो कहीं ये डिस्प्ले नहीं हो रहा है तो आप अपने सिस्टमेटिक तरीके का इस्तेमाल करेंगे, मतलब कि स्टार्ट ऑल प्रोग्राम, एसेसरीज और फिर पेंट प्रोग्राम पर राइट क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे मैं पिन टू टास्क बार को क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे पिन टू टास्क बार को मैं क्लिक करूंगा, अब टास्क बार पर आकर देखेंगे तो यह पिन हो चुका है। अब इस प्रोग्राम को सिंगल क्लिक करेंगे और यह प्रोग्राम ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप अभी हमारे स्क्रीन पर देख रहे हैं। चलिए हम इसे क्लोज कर दे रहे हैं।
अब अगला तरीका की बात कर लें दोस्तों, तो ये बहुत ही साधारण और नॉर्मल तरीका है जो कि हर कंप्यूटर यूजर ऐसा उपयोग करता है। जैसे डेस्कटॉप स्क्रीन पर किसी भी आइकन को डबल क्लिक करके ओपन करना या फिर उस पर राइट क्लिक करके ओपन करना। तो अभी हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर आप देखें तो कोई भी पेंट प्रोग्राम का आइकन नहीं दिख रहा है। तो सबसे पहले हम अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर पेंट प्रोग्राम का आइकन ला लेते हैं। उसके लिए दोस्तों स्टार्ट बटन को क्लिक करना है, ऑल प्रोग्राम में जाना है, एसेसरीज में जाना है और उस प्रोग्राम पर राइट क्लिक करना है जिस प्रोग्राम को हमें डेस्कटॉप पर शॉर्टकट बनाना है। तो फिलहाल हमें पेंट प्रोग्राम का शॉर्टकट बनाना है, तो उसके लिए मैंने पेंट पर राइट क्लिक किया और यहाँ पर सेंड टू के अंतर्गत डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट को क्लिक कर देना है। जैसे ऐसा करते हैं तो डेस्कटॉप स्क्रीन पर इसका शॉर्टकट आइकन बनकर आ जाएगा। अब इस पर आपको डबल क्लिक करना है। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो पेंट प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। चलिए इसे हम क्लोज कर देते हैं। अगला तरीका होता है दोस्तों कि अगर जो डेस्कटॉप स्क्रीन पर कोई भी प्रोग्राम हो तो उस पर राइट क्लिक कीजिए और ओपन या फिर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर को क्लिक कर सकते हैं। जैसे ऐसा करते हैं तो आपका प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम ओपन को क्लिक करके देख लेते हैं। देखें पेंट प्रोग्राम ओपन हो चुका है। चलिए अब इसे क्लोज कर लेते हैं। अगला जो तरीका होता है दोस्तों बहुत ही काबिल तारीफ है, इतनी बेहतरीन है कि आप किसी को भी आश्चर्यचकित कर सकते हैं। तो वो कैसे, तो चलिए देखते हैं दोस्त। किसी भी प्रोग्राम का डेस्कटॉप पर आइकन बना हुआ हो तो उस पर राइट क्लिक कीजिए और फिर उसकी सेटिंग कर लीजिए। लेकिन दोस्तों हम पेंट की बात कर रहे हैं तो इसलिए हमें पेंट पर ही राइट क्लिक करना है, क्योंकि अभी हमने इसका शॉर्टकट बनाना आपको बताया है। यदि नहीं आता है तो एक बार इस वीडियो को पुनः शुरू से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पर देखें तो डेस्कटॉप पर पेंट का आइकन दिख रहा है, इस पर राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज को क्लिक कर देना है। जैसे प्रॉपर्टीज को क्लिक करते हैं तो पेंट प्रॉपर्टीज विंडो खुलकर आ जाता है। अब इसके अंदर देखते हैं तो ऑटोमेटिक शॉर्टकट टैब सेलेक्टेड है और यहाँ पर आकर देखते हैं तो शॉर्टकट की डिस्प्ले हो रहा है और इसमें नन। तो इसे क्लिक करें दोस्तों और अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड में अल्ट की या कंट्रोल की कोई भी इन दोनों में से की प्रेस करें। जैसे प्रेस करते हैं तो कंट्रोल प्लस अल्ट की यहाँ पर डिस्प्ले होने लगता है। प्रेस करें मतलब कंट्रोल या अल्ट की को दबाए रखें। उसके बाद आप चाहते हैं कि ये किस शॉर्टकट की मदद से ओपन हो तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से कोई भी की प्रेस कर दीजिए। तो मैं पी बटन प्रेस कर दे रहा हूँ। जैसे मैंने पी को प्रेस किया तो देखिए यहाँ पे शॉर्टकट डिस्प्ले हो रहा है control plus alt plus P और यहाँ पे अप्लाई को क्लिक कर देना है और ओके। अब ध्यान देंगे दोस्तों, अब कुछ नहीं करना है, डेस्कटॉप स्क्रीन पर है, आपको अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से control alt plus P press करना है। जैसे ऐसा करते हैं तो ऑटोमेटिक पेंट प्रोग्राम ओपन हो जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। देखें हमारा माउस पॉइंटर यहाँ है और मैं अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से control alt P button press कर रहा हूँ। जैसे प्रेस करेंगे ऑटोमेटिक पेंट प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। चलिए इसे कर देते हैं क्लोज। अब अगले तरीके की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो अगला तरीका और भी शानदार है। अगले तरीके को समझने के लिए ध्यान से समझना है आपको कि बहुत से ऑपरेटिंग सिस्टम आपने यूज किया होगा या बहुत सा प्रोग्राम आपने चलाया होगा, लेकिन अब जो हम बताने जा रहे हैं वो बहुत ही लाजवाब है कि किसी भी प्रोग्राम को आप अपने नाम से ओपन कर सकते हैं। जैसे दोस्तों window plus R button press करके रन डायलॉग बॉक्स में पेंट ओपन करने के लिए हमें MSpaint टाइप करना होता है, लेकिन आप अपना नाम टाइप करके किसी भी प्रोग्राम को आप ओपन कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम डमी देख लेते हैं। जैसे दोस्तों हमने विंडो प्लस आर की प्रेस किया और रन के डायलॉग बॉक्स में टाइप किया पी के एम के, और इतना करके जैसे मैंने एंटर की प्रेस किया या ओके को क्लिक किया तो क्या कोई प्रोग्राम ओपन होगा? तो नहीं दोस्तों, क्योंकि पी के एम के नाम का कोई भी प्रोग्राम नहीं होता है। चलिए दिखाते हैं आपको। हमने ओके को क्लिक कर दिया। जैसे ओके क्लिक किया तो देखें यहाँ पे पी के एम के नाम के साथ एक यहाँ पे मैसेज आ रहा है, Windows can not find, Windows कुछ नहीं पाया पी के एम के से मिलता जुलता। मेक श्योर आप श्योर हो जाइए you type the name correctly कि आपने नाम बिल्कुल करेक्ट टाइप किया, एंड then try again, और दोबारा कोशिश कीजिए। दोबारा नहीं दोस्तों, कितना भी बार कोशिश करेंगे तो ये प्रोग्राम ओपन नहीं होगा। चलिए एक बार और करके हम दिखाते हैं आपको। हमने कंप्यूटर के कीबोर्ड से दबाया विंडो प्लस आर की और टाइप किया पी के एम के, देन ओके. देखिए दोस्तों ये प्रोग्राम ओपन नहीं हुआ। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि ये कैसे ओपन होगा। तो उसके लिए दोस्तों शॉर्टकट बना लीजिए, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, किसी भी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर का, और उस पर राइट क्लिक कीजिए, रीनेम को क्लिक कीजिए। अगर जो इतना नहीं आता है तो इसे क्लिक कीजिए, कंप्यूटर के कीबोर्ड से F2 की प्रेस कीजिए। जैसे प्रेस करेंगे ये एडिट मोड में हो जाएगा। अब इसमें उस नाम को टाइप कीजिए जिस नाम से इस प्रोग्राम को ओपन करना चाहते हैं। अब जब रीनेम हो चुका हो तो उस प्रोग्राम के ऊपर राइट क्लिक कीजिए और कट कमांड को क्लिक कीजिए। और यदि ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो इसे सेलेक्ट करके अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से control plus X button press कीजिए। जैसे ऐसा करते हैं तो देखेंगे यह थोड़ा सा डिस हाईलाइट हो गया है। अब आपको कंप्यूटर के आइकन को डबल क्लिक करना है और यदि ऐसा नहीं करना चाहते दोस्तों तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से window plus E button press कीजिए। जैसे ऐसा करेंगे कंप्यूटर एक्सप्लोर होकर आ जाएगा। दोस्तों अभी ये प्रक्रिया बताने से पहले मैं बता दूं, अभी देखें तो हमारे कंप्यूटर के हर ड्राइव पर मेरा फोटो लगा हुआ है। दोस्तों यदि आप भी ऐसा चाहते हैं कि फोटो लगा हुआ आए या फिर कंप्यूटर में एडवांस जानकारियां सीख सकें जो सबसे हटके हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को दोस्तों में शेयर कीजिए, वीडियो में कमेंट कीजिए क्या प्रॉब्लम है आपकी, उस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट मैं जरूर करूंगा। तो फिर चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे देखें लोकल डिस्क सी, इसे ओपन करें मीन्स सी ड्राइव को, और सी ड्राइव के अंतर्गत विंडोज़ नाम के फोल्डर को ओपन करें। देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है विंडोज़, इसे डबल क्लिक करें और इसके अंदर खाली जगह पर, खाली जगह ना हो तो इसे लिस्ट में कर लें और अंत में जाकर देखेंगे तो बहुत सारा खाली जगह होगा, मीन्स किसी भी प्रोग्राम या आइकन पर नहीं। तो खाली जगह पे हमने राइट क्लिक किया और पेस्ट, जैसे पेस्ट करेंगे ऑटोमेटिक पेस्ट हो जाएगा। चलिए अब इसे कर देते हैं क्लोज। अब वही देखा दोस्तों आपने कि हमने एक शॉर्टकट आइकन बनाया, उसका रीनेम किया, उसे कट किया और सी ड्राइव के विंडोज़ नाम के फोल्डर में ले जाके पेस्ट कर दिया। अब दोस्तों window plus are की प्रेस करते हैं और रन के डायलॉग बॉक्स में टाइप करते हैं पी के एम के, मीन्स जिस नाम से हमने बनाया था, और ओके को क्लिक कर दिया। जैसे ओके करेंगे देखिए हमारा पेंट प्रोग्राम ओपन हो गया। तो है ना दोस्तों कमाल की ये जानकारी कि किसी भी प्रोग्राम को आप मन चाहे नाम से ओपन कर सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि दूसरी किसी तरीके से भी ओपन करें तो उसके लिए भी तरीका है दोस्तों, आप नोटपैड ओपन कर लें। नोटपैड प्रोग्राम को ओपन करने के लिए सेम तरीका अपनाना है, विंडो प्लस आर, रन के डायलॉग बॉक्स में टाइप करना है नोटपैड, ओके को क्लिक कर देना है और इसमें टाइप करना है स्टार्ट, जगह देकर हमें टाइप करना है MSpaint और इसे कर देना है सेव। सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस और यहाँ पे आप पेंट चाहे जो चाहे वो नाम दे सकते हैं और डॉट बी ए टी करके इसे डेस्कटॉप पर सेव कर देना है, क्लोज। अब देखेंगे तो पेंट नाम का यहाँ पर एक सेटिंग टाइप का लोगो दिख रहा है, इसे डबल क्लिक करना है। जैसे डबल क्लिक करेंगे पेंट प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आएगा क्यों नहीं, क्योंकि इतनी शानदार वीडियो आपको हमने दिखाया और समझाया भी। फिर भी अगर जिसमें कोई त्रुटियां रह गई हो दोस्तों तो आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से बताइएगा, हम उस त्रुटियों को दूर करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़े जा रहा हूं कि दोस्तों एक ही समय में हम चाहते हैं कि चार प्रोग्राम ओपन हो, जैसे नोटपैड, पेंट, वर्ड। मान लेते हैं तीन ही को दोस्तों कि नोटपैड, वर्डपैड और पेंट प्रोग्राम को एक समय में ओपन करना है तो उसे कैसे ओपन करेंगे? एक समय में मतलब एक ही साथ एक सेकंड के अंदर। तो आशा करते हैं दोस्तों इसका आप आंसर देंगे, और अगर जो आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो इसी वीडियो में कमेंट कीजिए, हम आपके क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।